YouTube video edit करने के लिए, Instagram रील एडिट करने के लिए ना काफी सारे प्रीमियम सॉफ्टवेयर्स मिल जाते हैं, लेकिन यार वो काफी ज्यादा महंगे होते हैं। लेकिन आज जो मैं सॉफ्टवेयर दिखाने वाला हूँ ना वीडियो एडिटिंग के लिए, वो काफी ज्यादा अफोर्डेबल है और सारे प्रो एडिटिंग टूल्स मिल जाते हैं, सारे प्रीमियम टूल्स मिल जाते हैं। और एआई तो भाई इसमें कूट कूट के भरा है, मतलब अगर आपको वीडियो एडिटिंग बिल्कुल नहीं आती है ना तो भी आप प्रो वाली वीडियो एडिट कर सकते हो इसका एआई टूल का यूज करके। और देखो मैं कोई नई बात नहीं बता रहा हूँ, पूरी दुनिया को पता है best affordable video editing software जो है वो Filmora है। तो Filmora 13 में ना एआई के फीचर्स आने के बाद ही और ज्यादा खतरनाक हो गया। किस तरह से फीचर्स यूज करना है वो बताता हूँ। Filmora को खोलते ही आपको काफी सारे ऑप्शंस मिलते हैं, नया प्रोजेक्ट बना सकते हो या फिर एआई से वीडियो बना सकते हो। एआई text to video का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें बस अपनी स्क्रिप्ट पेस्ट करनी होगी और ये आपकी वीडियो रेडी कर देगा। अब देखो यहाँ पर कुछ स्क्रिप्ट थी, लेकिन यहाँ पर सीन वाइज कुछ अलग से टेक्स्ट लिखा है। अब देखो यहाँ पर मैं पेस्ट कर सकता हूँ या फिर इससे जनरेट भी कर सकता हूँ। मतलब यार यहाँ पर हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, वीडियो के लिए ये स्क्रिप्ट भी बना कर देगा और स्क्रिप्ट से ही वीडियो भी बना देगा। यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करनी होगी, जैसे कि हमने इंग्लिश सेलेक्ट करा हुआ है। अब देखो कैसी आवाज रखनी है ना, ये भी सेलेक्ट करने का ऑप्शन है। यहाँ पर जेनी को सुन लेता है।
Wondershare, Creativity.
Wondershare, Creativity Simplified.
वीडियो का एस्पेक्ट रेशियो सेलेक्ट कर सकते हैं, वर्टिकल वीडियो बनानी है या फिर आपको हॉरिजॉन्टल बनानी है। तो यहाँ पर अब थोड़ा सा टाइम लगेगा और इसके बाद हमारी वीडियो रेडी हो जाएगी। तो वीडियो हमारी जनरेट हो गई है और यहाँ पर आप देखेंगे ना बैकग्राउंड म्यूजिक, ऑडियो, वीडियो सब कुछ इसने यूज कर लिया, टाइटल, टेक्स्ट वगैरह सब कुछ। मैं प्ले करके दिखाता हूँ।
Title, AI, Shaping Tomorrow, Scene 1, Futuristic City Skyline with AI-driven drones, Technology, 1 Innovations, Voiceover, from Community AI Application.
तो भाई एआई की पावर देख रहे हो ना, वीडियो बना रही भाई, स्क्रिप्ट जो है ना वो भी एआई ने बनाई थी, वीडियो भी एआई ने बनाई है। बस मुझे इसको एक्सपोर्ट करके YouTube या फिर Instagram जहां भी अपलोड करना है वहां अपलोड कर सकता हूं। अब देखो इसके अलावा आप नॉर्मली जो YouTube videos वगैरह बनाते हो ना उसमें भी काफी सारे एआई ऑप्शंस है। जैसे कि यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ मैं वीडियोस वगैरह को, तो इसमें हमें प्रॉक्सी बनाने का भी ऑप्शन है, जिसकी वजह से हम लो स्पेक्स वाले पीसी में भी काफी स्मूथ वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो मेरा ए रोल है, मतलब मेन क्लिप जो है, उसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ और ये मेरे कुछ बी रोल्स है, मैं इनको भी डाल लेता हूँ। अब देखो यहाँ पर आपको जो बेसिक वीडियो एडिटिंग होती है वो सब कुछ आसानी से और इजीली कर सकते हो। अब देखो यहाँ पर मैं अपनी ऑडियो को जो है विजुअली देख सकता हूँ और यहाँ पर इसको कट कर देते हैं। यहाँ पर एक्स्ट्रा पार्ट है, इसको मैंने डिलीट कर दिया और ऑटोमेटिकली ये सेट हो गया है। तो ये हमारा मेन जो है वो है, यहाँ पर ऊपर बी रोल लगा हुआ है, जैसे मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आपको। तो ये हमारी वीडियो चल रही है, ऊपर हमारा बी रोल आ गया है और इसके बाद हमारा मेन जो है क्लिप जो है ए रोल की वो दिखनी शुरू हो जाएगी। तो ये जो बेसिक वीडियो एडिटिंग है वो आसानी से हो जाएगी। जैसे कि मैं कोई भी वीडियो को ट्रिम कर सकता हूँ, यहाँ पर एक कट लग गया, इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके कहीं भी ले जा सकता हूँ, मल्टीपल लेयर्स बना सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पर और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलता है। जैसे कि मैं इस क्लिप को सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर मुझे इसके कलर ग्रेडिंग के काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाता है। मतलब यार यहाँ पर काफ़ी सारे जो है ऑप्शंस मिलते हैं। बेसिक मिल जाएगा, एच एस एल भी मिल जाएगा जो कि काफ़ी एडवांस कैटेगरी में चला जाता है। इसके अलावा यहाँ पर कलर व्हील मिल जाएगा और भी काफ़ी सारे कलर ग्रेडिंग के ऑप्शन मिलते हैं। मतलब कलर ग्रेडिंग काफ़ी हद तक आपको इसमें मिल जाती है एडवांस लेवल की। और बाकी इसका इंटरफेस एडजस्टेबल है, आप इसको एडजस्ट कर सकते हो जैसे कि आपको रखना है। बाकी यहाँ पर वीडियो पर और भी काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पर मोशन ट्रैकिंग का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर मैं मोशन ट्रैक कर सकता हूँ और कोई भी ऑब्जेक्ट जो है मोशन के अकॉर्डिंग मूव करा सकता हूँ। अब जैसे कि ये वाली जो मेरा बी रोल है ना, यहाँ पर मोशन है, तो मैं यहाँ पर मोशन ट्रैकिंग का यूज कर सकता हूँ। मैंने क्लिप को सिलेक्ट करा, यहाँ पर गया मैं मोशन ट्रैकिंग। अब जो है इसके बाद मुझे ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना होगा कि मुझे क्या ट्रैक कराना है। जैसे कि मुझे स्मार्टफोन को ट्रैक कराना है, यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर राइट साइड में लिखा है क्लिक स्टार्ट ट्रैकिंग और इसके बाद ये ट्रैकिंग शुरू हो जाएगी। तो इसने जो है अच्छे से ट्रैक कर लिया है और अब जो है हम एलिमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। हमें इस मोशन ट्रैकिंग का क्या करना है, या तो मैं ब्लर कर सकता हूँ उतना पार्ट या फिर कोई भी क्लिप लगा सकता हूँ। तो जैसे कि मेरा एक स्क्रीनशॉट है, मैं जो है इसको ट्रैक करा लेता हूँ। अब देखो जैसे ये मूव हो रहा है ना, मेरा ऊपर जो ये स्क्रीनशॉट लगाया था ना मैंने, ये जो बी रोल के ऊपर एक और बी रोल लगाया था, ये इसके साथ मूव हो रहा है। तो ये काफी ज्यादा यूजफुल है जब आपको कोई टेक्स्ट वगैरह लगाना है या फिर और क्लिप लगानी है जो कि मोशन के साथ मूव होती है। इसके अलावा यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, की फ्रेमिंग भी मिल जाती है जो कि प्रो लेवल वाली वीडियो एडिटिंग में हम यूज करते हैं। स्पीच टू टेक्स्ट मिल जाएगा और एआई ट्रांसलेशन मिल जाता है। तो यहाँ पर एआई ट्रांसलेशन का यूज करके जो है आप अपनी वीडियो की जो है टेक्स्ट निकाल सकते हो जो कि काफी कमाल का है और उसके बाद उसको ट्रांसलेट कर सकते हो। जैसे कि मेरी वीडियो मान लो इंग्लिश में बनी हुई है तो मैं इसको ट्रांसलेट कर सकता हूँ किसी और लैंग्वेज में, तो ये काफी कमाल का ऑप्शन है। इसके अलावा ना वीडियो को मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस मिलते हैं राइट साइड में। जैसे कि बेसिक में जाऊंगा ना, वीडियो कैटेगरी में बेसिक में, तो यहाँ पर मुझे ट्रांसफॉर्म करने का ऑप्शन मिल जाएगा। मैं इस तरह से साइज वगैरह एडजस्ट कर सकता हूँ, पोजीशन चेंज कर सकता हूँ, जैसे कि लेफ्ट राइट इस तरह से कर सकता हूँ, रोटेट कर सकता हूँ, ओपेसिटी सेट कर सकता हूँ, कितनी ट्रांसपेरेंसी रखनी है। बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल जाएगा, बैकग्राउंड हमें ब्लर रखना है, अगर आप वर्टिकल वीडियो क्लिप्स यूज़ करो तो बैकग्राउंड ब्लर वगैरह कर सकते हो। ड्रॉप शेडो का ऑप्शन मिल जाता है। तो काफ़ी सारे जो बेसिक वीडियो एडिटिंग के टूल्स होते हैं ना, जो हम अक्सर वीडियो एडिटिंग में यूज़ करते हैं फीचर्स, वो इसमें पूरे बने हुए मिलता है, आपको अलग से कुछ बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है। मास्क का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि मैं इसको शेप जो है वो देना चाहता हूँ वो यूज़ कर सकता हूँ। जैसे कि आपने देखा होगा कॉर्नर में जो है हम राउंड क्लिप यूज़ करते हैं। जैसे कि इस वीडियो को आप जो देख रहे हो ना, मैं यहाँ पर छोटा सा गोल गोल चक्कर में दिख रहा हूँ ना, इस तरह का काम आप इसका यूज़ कर सकते हो, मास्क का यूज़ कर सकते हो। इसके बाद इसमें चाहे तो ड्रॉप शेडो वगैरह भी लगा सकते हो। तो ये काफ़ी कमाल का फीचर है। इसके अलावा यहाँ पर AI tools भी मिलते हैं जिसमें आप क्रोमा की यूज़ कर सकते हो, मतलब बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो। इसके अलावा एआई पोर्ट्रेट जैसे और भी कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। ऑडियो में जाऊँ ना, ऑडियो में भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलता है। ऑटो नॉर्मलाइजेशन मिल जाता है, मतलब आप जैसे वीडियो एडिटिंग में जाते हो ना, काफी सारे आपको कॉम्प्लेक्स फीचर्स मिलता है जिसमें एडजस्टमेंट देखने में समझने में इतना टाइम लग जाता है, लेकिन इसमें काफी सारे पहले से बनी हुई चीज है, सिर्फ आपको बटन दबाना और आपका काम हो जाएगा।
साउंड बैलेंस मिल जाएगा, फेड इन फेड आउट मिल जाता है, पिच चेंज कर सकते हो, इक्वलाइजर मिल जाता है और इसमें एआई स्पीच एनहेंसमेंट मिलता है। मतलब आपने ना नॉर्मली वीडियो रिकॉर्ड करी है ना जिसमें ऑडियो काफी बेकार है, फोन की ऑडियो है या फिर कैसी बैकग्राउंड नॉइज है, ये भाई उसको एनहांस कर देगा। ये भाई एआई वाला फीचर काफी कमाल का मिलता है। विंड रिमूवल है, अगर आपके बैकग्राउंड में विंड की साउंड है वो भी रिमूव कर देगा। और डी नॉइज है, बैकग्राउंड नॉइज रिमूव करनी है वो आपको ऑप्शन मिल जाता है। मतलब काफ़ी सारे ऑप्शन इसमें पहले से मिलता है। कलर्स में जाओगे तो वही कलर ग्रेडिंग के काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि एच एस एल मैंने आपको दिखाया था, कर्व मिल जाता है, कलर व्हील मिल जाता है। अब देखो ये तो मैंने बेसिक चीज़ें बता दी इसमें क्या-क्या मिलती है, लेकिन यहाँ पर आपको स्टॉक मीडिया पर अगर जाओगे ना तो यहाँ पर काफ़ी सारी स्टॉक फुटेज मिलती है, अलग से कहीं जाने की जरूरत नहीं है। जो भी आपको चाहिए बस उसको डाउनलोड करो और उसको यूज़ कर सकते हो। जैसे साइकिल की वीडियो है ना, मैं इसको अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकता हूँ। या फिर सबसे बढ़िया भाई एआई जनरेटेड, आप जो है एआई से अपने जो है मीडिया को जनरेट कर सकते हो। जो भी स्टॉक फुटेज वगैरह आपको यूज़ करनी है ना, यहाँ से आप एआई के थ्रू बना सकते हो। जैसे कि आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है, पोर्ट्रेट बनवाना है, आपको लैंडस्केप बनवाना है या फिर साइबर पंक वाली चीज़ें बनानी है, वो आप लिख सकते हो। यहाँ पर मैं जैसे लिख देता हूँ, सिंपल सा लिख देता हूँ प्रॉम्प्ट, मैंने कार लिख दिया, बाकी आप अच्छे से डिटेल में लिख सकते हो। फिलहाल ये फीचर बीटा में है, जिसकी वजह से थोड़ा सा टाइम भी ज़्यादा लग रहा है। तो देखो यार, इसने कार की इमेजेस हमें काफ़ी सारी दे दी है। इसमें जो भी पसंद है मैं उसको डाउनलोड कर सकता हूँ और उसके बाद इसको यूज़ कर सकता हूँ। जैसे डाउनलोड हो चुकी है और ये हमारे जो है प्रोजेक्ट में ऐड हो चुकी है, मैं जनरेटेड फोल्डर में जाकर यूज़ कर सकता हूँ। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर ये कार की जो है फोटो आ चुकी है, यहाँ पर ये हमारे प्रोजेक्ट में भी दिख रही है। तो इस तरह से ना काफ़ी सारे एआई के फीचर्स इसमें इंटीग्रेटेड कर दिए गए हैं। और एक चीज़ और है, इसमें आपको Filmora को पायलट मिल जाता है। एडिटिंग में कोई भी दिक्कत आती है ना भाई, इससे आप चैट करके पूछ सकते हो, भाई मुझे ये दिक्कत आ रही है, ये कैसे सॉल्व होगी, या फिर ये वाला फीचर कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये बिल्कुल आपको हेल्प करने वाला है। मतलब आप बिगिनर हो ना भाई, ये सॉफ्टवेयर आपको प्रो एडिटिंग सिखा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर ऑडियो में जाओगे ना, यहाँ पर भी आपको काफी सारे पहले से ऑडियोज मिल जाएंगे, बैकग्राउंड म्यूजिक मिल जाएंगे, साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। लेकिन एआई म्यूजिक पर अगर आप जाओगे ना तो यहाँ पर एआई के थ्रू आप म्यूजिक भी जनरेट कर सकते हो, जो कि एक यूनिक म्यूजिक होगा। इसके अलावा यहाँ पर काफ़ी सारे टेक्स्ट मिल जाता है और ट्रांजिशन जो है ना वो भी काफ़ी कमाल कमाल के लेटेस्ट आपको मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। जैसे कि ये वाला ट्रांजिशन है, मुझे ये कहीं पर लगाना है तो मैं पहले यहाँ पर एक कट लगा लेता हूँ। जैसे कट आ गया है, इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो ये ट्रांजिशन आ चुका है। तो यहाँ पर आप देखना कितना अच्छा ये ट्रांजिशन आया है। अगर मैं इसको क्लिक करूँ, इसकी लेंथ बढ़ाऊँ, इसकी ट्रांजिशन की मैं ड्यूरेशन भी बढ़ा सकता हूँ। अब देखना है थोड़ा ना देर तक ट्रांजिशन हमारा चलेगा। तो ये इस तरह के ना काफ़ी सारे ट्रांजिशन मिलते हैं। फ्लैश वाला जो है काफ़ी पॉपुलर है, तो यहाँ पर मैंने इसको एडजस्ट कर दिया है। अब ये फ्लैश वाला ट्रांजिशन देखो, ये कुछ ज़्यादा ही ड्यूरेशन मैंने लगा दी थी। तो ये इस तरह के ना ट्रांजिशंस वगैरह काफ़ी सारे मिल जाता है, इफेक्ट्स आपको मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर काफ़ी सारे स्टिकर्स वगैरह मिल जाता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। अब बस इसके बाद यहाँ पर एक्सपोर्ट कर सकते हो वीडियो को। यहाँ पर एक्सपोर्ट पर जाता हूँ तो यहाँ पर टाइटल वगैरह सेट कर सकते हो, फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हो, काफ़ी सारे फॉर्मेट के आपको ऑप्शंस मिल जाता है। बाकी यहाँ पर रिजोल्यूशन जो है ना फोर के तक का ऑप्शन मिलता है, तो 4K में वीडियोस एक्सपोर्ट कर सकते हो और FPS भी आपको 60 मिल जाता है। बाकी यहाँ पर ऑटो हाईलाइट का ऑप्शन मिलता है, जो कि 15 सेकंड की ना टिकटॉक या फिर यूट्यूब शॉर्ट वीडियो भी बना सकता है। और नीचे आपको एस्टिमेटेड साइज भी दिखा देगा कितने साइज की वीडियो बनेगी। बस यहाँ पर एक्सपोर्ट कर देना, आपकी वीडियो रेडी हो जाएगी। तो सॉफ्टवेयर को ना आप फ्री में जाकर ट्राई कर सकते हो, यहाँ पर लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर देख सकते हो कितने सारे एआई फीचर्स दे रखे हैं। तो यहाँ पर ट्राई फ्री पर क्लिक करना और ये फ्री में डाउनलोड हो जाएगा। यूज करके देखना, पसंद आता है तो परचेस कर सकते हो। तो Filmora की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप विंडोज, मैक और अपने आईफोन में भी इंस्टॉल कर सकते हो, एंड्रॉइड फोन में भी इंस्टॉल कर सकते हो। बाकी ये सॉफ्टवेयर और वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट में बता देना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना इसी और वीडियोस देखने के लिए। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए
हमारे K K store dot K K world dot in पर अनबॉक्स और न्यू प्रोडक्ट्स काफी क्रेजी लूट प्राइस पर मिल रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।